तो दोस्तों आज के लिए एक गजब का महुल चाहा है मतलब हर चीज के लिए लोग ट्राय कर रहे है कि आउनलाइन हमें सुविधा मिल जाए लाइक क्रोम एक्स्टेंशन इनका बात ही क्या किया जाए मतलब बहुत सारे एक्स्टेंशन रियली बहुत तकड़े लाइक स्क्रीन रिकॉर्डिंग आपको करने है ख्रोम एक्स्टेंशन ऐसे हैं जो आपको ओल्ड पीसी में बहतरी तरीके से वर्क करेंगे इवन याड नोट अल्ली स्क्रीन रिकॉर्डर बहुत अलग अलग चीजों के लिए आपको मिल जाएंगे उसी में से एक चीज है एंड़ॉड इम्याटर क्या आपको लगता है एंड़ॉड गेम्स को पीसी में खेलने के लिए आज कलं हम लोग क्या-क्या यूजे करते हैं इम्याटर हो गया, एंड़ोइड ओस हो गया क्या यह चीज़ आप cloud-based कर सकते वो भी free of cost क्योंकि देखा जाए तो chrome extension जालतर सारे की सारे free रहते और यह देखो chrome ही नहीं मैं बोलूँगा जितने भी browser है सब के लिए वो extension work करते like brave उठालो edge उठालो क्योंकि सारे के सारे mostly तो chromium base ही है तो यह देखा जाए तो यार क्या यह browser games चला पाएंगे आज इसका उपर से परदा उठाने वाले काफी लोग बोल भी रहते भाई chrome extension ट्राय करो इनसे भी android चलता है आज देखते हैं कैसा android चलता है बागे सवागा ताब सभी का एक और brand new video में अभी currently बताऊं तो भाई एक ही सुविधा के नाम में जानता हूँ जिसका नाम है blue stack X जो यार android games को PC पे चलाने के लिए cloud based working करता है totally और even android से भी आप यह चीजे कर सकते हूँ तो वह तो यार एक natural मतलब यार blue stack का तो नाम ही चलता है यूस भी कर रहा है हमने ओ service i button पे देख भी सकते हो चाहो तो तो वह तो एकदम यार proper वाली चीज हो गए अब आज यह जो यह जितने भी online है यह अपने कौन से chrome extension इनका क्या performance रहता है तो उसके लिए PC पे चलते है एक-एक performance चेक करते है क्या क्या चीजे मिलती है गेम्स चल पाती है कि नहीं वह भी देखते है तो लेट्स बीगें दर वीडियो तो दोस्तों यहां पर आचुके यहां पर यहां पर टोटली चेक करते है अब देखो यहां पर मैंने दू एप्लिकेशन डाल रखे लाइक छोटी सी गेम अपनी सब्वे सफर है क्योंकि अभी मेरेको इतना ट्रस्ट तो बिल्कुल नहीं है कि ओनलाइन उमिलेटर वह इतनी खतरना कि जैसे Call of Duty Free Fire वैसी गेम चला पाएंगे सब्वे सफर एक सेकेंड के लिए में मान सकता हूं वह चला सकते हैं बागी WhatsApp भी तो चलना चाहिए अब देखते हैं चेक करते हैं तो यहां Simply मैं बाई Chrome पर पहुंच जाता हूं यहां पर त्री डॉट पर क्लिक करना है यहां More Tools का option मिलेगा और यहीं आपको एक option मिलेगा एकस्टेंशन का बिल्कुल आप पहुंच जाओ यहां साइड में यह बटन दबो और यहां से आप वैब स्टोर पे पहुंच सकते हो तो गूगल पर सर्च करके भी डिरेक्ली रीच आउट कर सकते हो अब यहां Simply यहां पर सर्च आ रहा है न यहीं पर लिखके देखते हैं क्योंकि जातर इस पर हर चीज अवलेबल है लाइक देख सकते हो SEO के टूल से यहां पर आपको मिल जाएंगे बहुत कुछ मिलता है इनके स्टोर पे मज़दार लगता है मैं तो काफी बार एक्स्प्लोर करता हूँ क्या क्या है अब यहीं पर simply हम सर्च में लिखते हैं बहुत डेवलपर है इस पर कुछ ना कुछ तो बनाया जरूर होगा तो Android Emulator लिखता हूँ simply आप सब के सामने and here we go Android Emulator सर्च करते हैं और Top पे हमें मिल रहा है एड़ जो मैंने कर रखा है खुझ से भी और यहीं वाला सबसे Trusted है क्योंकि नीचे वालों के तो रेटिंग भी बहुत खतरनाक दे रखिया देखी सकते हो एक एक स्टार है और Review भी इतने नहीं है यह एक है जिसकी आर देख सकते हो फाइव लेक से भी ज्यादा यूजर से तो बोल सकते हो एक Trusted और एक बहतरीन मुझे यहीं लगा तो इसको मैंने एड़ कर लिया अब जितनी performance होगी इसी की लेवल की होगी इससे बहतरीन तो कोई है नहीं जैसे एड़ कर रहा है तो यह देखो मैं आपको दिखाता हो AP के आ रहा है यहां पर और जब मैंसे उपन करता हो तो कुछ तरीगे का इसका interface रहता है अब यहां मैंने WhatsApp को पहले इंटीग्रेट कर दिया है अब देखते हैं यह WhatsApp चला पाता है यह WhatsApp चल जाएगी करते हैं और यहां पर अपना लोड हो रहा है completely सारा कुछ क्लाउड बेस हो रहा है तो आप बोल सकते हैं इतनी तगडी तो मेरे को नहीं लगता परफूमेंस मिलने वाली है पर इवन जाल चेक करते हैं आजकल मार्केट आप पता भी चल जाएगा हम लोग पहुंच चुके हैं और यह बिल्कुल भाई यह रिमूव एट को और पर पैसे मांगेंगे हम नहीं करने वाले वह चीज तो बाग यह देख सकते हैं WhatsApp तो यह चीज तो क्लियर हो गई ओपन अगें पर अगर मैं क्लिक करता हूँ तो शायद खुल जाए WhatsApp मुझे क्योंकि WhatsApp से उमीद है थोड़ा सा यह लैगी सा भी है देख रहे हो आप इस पे कलाउड में अभी अच्छी तो परफोर्मेंस नहीं मिलेगी क्योंकि इनके सर्वर जो भी चीज आप बोलो इतने भी भैतरी नहीं है और अगर मैं सिर्व WhatsApp ओपन करता हूँ तो एक सेकेंड के लिए शायद हो भी जाए बोल सकता हूँ यह चीज हो सकती है पर एक चीज तो क्लियर होगी जब WhatsApp पे इतने नख रहे हैं यह बिल्कुल नहीं सपोर्ट कर सकते है इतने खतर ना तो बेकार कोशिश रहेगी आपकी छोटे मुठे अप चलाने लाइक वटसे वटसे तो तब भी सपोर्ट करने में भी थोड़ा आपके जमेला करना पड़ेगा पर उसमें चांसे है कि चल जाए पर गेम्स बिल्कुल मत जाओ भाई इन पर एकदम बेकार रहेंगे अब आपको पता चल गया क्या परफोर्मेंस मिलती है आप खुलने में इतना टाइम लग रहा है तो गेम तो आप भूली जाओ अब आप क्या कर सकते हो अगर आपका अब आपको आपको बहुत फाइन रहेंगे दूसरी पर आपका PC बहुत ओल्ड है तो Android OS यूज करो Android OS पर आप बेटन पर वीडियो देख सकते हो यह बेस्ट रहेंगे बाई देखो Android को अभी एकदम क्लाउडली अवलेवल कराना मुश्किल लग रहा है देखो PC की गेम्स तो हो गई है पर Android का अभी scenario लग निरा अभी time लगेगा इन चीजों में देखते हैं यार Chrome extension वर्किंग तो जरूर है पर इतने भी खतरनाक नहीं है वो कि Android गेम्स चला दे इसलिए बहुत जादा जो दिखाते है थोड़ा करते हैं उनकी रेटिंग चेक करो उसके बाद ही उस करो क्यों कि काफी यार ये बेकार भी रहते हैं आपका data data का भी misuse कर सकते हैं तो उसके लिए आपको यार be protected खुदी रहना पड़ेगा बगी चलो यार लाइक कर सकते हैं सब्सक्राइब बनता है शेयर करते